गुद मॉर्नी ग्लास सेकंड तोड़े वी आर गोइंग तो कम्प्लीट एक्सरसाइज ओफ चैप्टर थर्ड हाव आवर बोडी वर्क्स ओके सो लेस्ट स्टार्ट आवर फर्स कोश्चन इस ए पैस्यूर फोटोग्राप ओफ प्रेजेंट एंड वेन यू आर्टू इयर्स बाइन यू सामएक पुल्ड आपको यहां पे जो यह ब्रैकेड दिख्राइब इसमें आपको अपना है जो असे दिखते हो वह वाला फोटो और जे वाला फोटो वो आपको यहाँ पर और यहाँ पर जो जब आप दो साल के थे यानि टू यहाँ के थे वो वाला आपको यहाँ पर पैस करना है Question number B है Tick the correct option यहने सही वाले option पर टिक करना है First है Our body has dish तो हमारी body में क्या होते हैं One part, many parts या three parts यहने तीन पार्ट होते हैं या one part होते हैं या बहुत सारे तो correct answer है B, many parts Okay, our body has many parts Second question is Second is, we use our arms, hands and finger हम हमारे arms का, hands का और finger का यूज करते हैं Dash to do some work यहने इसका सही answer आएगा All together, हम यह तीनों को मिला कर क्या करते हैं किसी भी काम को करने के लिए इन तीनों का यूज करते हैं Arms का, hands का and fingers का The correct answer आएगा All together Third है, the dash head to fold and unfold the leg वो कौन है जो हमें पैर फोल्ड और पैर को खोलने में मदद करता है Thigh, toe या knee यहने के घुटना तो correct answer है, knee यहने जो हमारा घुटना होता है, knee होता है वो हमें help करता है, fold और unfold करने में leg को यहने पैर को fold और unfold यहने खोलने और बंद करने में फोर्थ है, what is it that makes you able to eat and laugh वो क्या है जिससे हम खाते हैं और हसते हैं option है, a lips, b face या c mouth तो answer आएगा mouth हम हमारे mouth की help से eat करते और laugh करते हैं यहने हसते हैं और खाते हैं, ok c, write t for true and f for false इनके रिया में true और false लिखना है first है, we eat with our mouth क्या हम हमारे मुह से खाना खाते हैं answer है true, yes यहने हम हमारे mouth की help से खाना खाते हैं second, the arms are used for kicking जो हमारे arms होते हैं, मतलब जो हमारी भूजाएं होती है वो kick करने में मदद करते हैं, no हम हमारे legs की help से football को kick करते हैं, है ना तो यह answer आएगा false third है, we use our back to take rest क्या हम हमारी peat का use करते हैं, अराम करने में, yes true जो कंदे होते हैं, कोई काम नहीं करते हैं, नहीं, वो करते हैं, इसलिए यह false आएगा क्योंकि हम हमारे shoulder की help से ही कोई भी बजनदार सामान, जैसे bag हुआ या कुछ भी हुआ तो shoulder की help से ही उठाते हैं, है ना किस में यह feel करना था, तो first है, we use our dash to write, हम हमारे किस body part का use करते हैं, लिखने के लिए, राइट करने के लिए, तो answer आएगा, hands, हम हमारे hands का याने, हाथ का use करते हैं, लिखने के लिए, यह लिखा है, hands, okay second है, we use our shoulder to carry loads, जो हम हमारे कंदे होते हैं, उसका use हम कुछ भी carry करने के लिए, loads याने, कुछ भी बजणदार समान उठाने के लिए, use करते हैं, shoulder का use करते हैं, कुछ भी बजणदार समान को उठाने में, third है, we use our legs for cycling, जो हमारे pair होते हैं, हम उनका use काई में करते हैं, cycling करने म फूर्थ है we use our mouth for laughing मतलब हसने के लिए हम हमारे mouth का use करते हैं ओके यह इसमें आपको spelling समझनी आईगी तो इसमें साफ feel कर लेना अब next है e e है answer these questions first है which body parts help you in playing football और कौन सा body parts है जिसके आप जिसकी help से आप लोग फुटबॉल प्ले कर सकते हो तो हम legs की help से करते हैं ना football को की करना पड़ता है इसलिए हम उसे legs की help से करेंगे legs help us in playing football जो pair होते हैं वह हमें help करते हैं football प्ले करने में क्योंकि इसका नाम यह foot ball पेरों से खेलने वाला football इसलिए हम इसमें legs का यूज करते हैं second which body part works when you fly a kite आप कौन से body के part का यूज करते हैं पतंग उडाने में our arms hands and finger जो हमारी भूजा है हाथे और उंगलिया है works when we fly a kite जब हम पतंग उडाते तो यह हमारे arms hands and finger हमें help करते हैं इसी के साथ यह chapter finish होता है आप लोगों को अपनी copy अच्छे से complete करना है ओके और अच्छे से बिल्कुल copy में neat and clean handwriting में लिखना है आप लोगों को चलो now